Hello friends, welcome to our channel the value knowledge, जिसमें हम आपको इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के ऊपर एकदम लेटेस्ट और जेन्युइन इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं। दोस्तों, हमारे चैनल पे हम आपके साथ बहुत सारा ऐसा वैल्यूबल Knowledge शेयर करते हैं जो आपको आपके पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ में आगे बढ़ने में हेल्प करता है। तो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर, और वो है दोस्तों, आप अपने मोबाइल का स्पीड और Performance कैसे बढ़ा सकते हो। तो दोस्तों, बहुत सिंपल ट्रिक है, आप इसे ज़रूर फॉलो करो और आप एक्सपीरियंस करोगे दोस्तों आपके मोबाइल का Performance है वो ज़रूर बढ़ेगा। एकदम ईजी ट्रिक है दोस्तों। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको क्या करना है, <clears throat> अभी ऐप आपको क्या होता है दोस्तों, हमारे मोबाइल में कुछ एम्प्टी एम्प्टी फोल्डर्स होते हैं दोस्तों, उसको हमें क्लीन करने हैं। तो क्यों करना है, ये क्या करना है, अभी हम बताते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको प्ले स्टोर में जाना है और आपको empty folder empty folder cleaner ये टाइप करना है और यहाँ पे बहुत सारे ऐप्स आ जाएंगे दोस्तों। आप इसमें से कोई भी ऐप इंस्टॉल कर सकते हो, क्योंकि ऑलमोस्ट सारे ऐप्स के फीचर सेम ही रहते हैं। हम आपको ऐसा कोई पर्टिकुलर ऐप नहीं बोलेंगे कि आप यही रिकमेंड करो, क्योंकि हम ये कोई प्रमोशन नहीं कर रहे ये ये वीडियो में कोई ऐप का। तो ये बस एक जनरल वीडियो है दोस्तों। हमारा ये वीडियो में <clears throat> यही पर्पस है कि आपको बताना है कि आपके मोबाइल का स्पीड और Performance कैसे बढ़ाना है। तो आप, और उसके लिए बस आपको आपके जो एम्प्टी फोल्डर्स होते हैं दोस्तों वो क्लीन करने पड़ेंगे। तो इसमें से कोई भी आप इंस्टॉल कर सकते हो। अभी फॉर एग्जांपल हमने ये ऐप इंस्टॉल कर लिया, इसको अभी हम ओपन करेंगे। तो दोस्तों क्या होता है, हम जब मोबाइल में <clears throat> हमारे कोई भी ऐप्स इंस्टॉल करते हैं और कुछ टाइम उसको यूज़ करने के बाद वापस अनइंस्टॉल करते हैं, तो ऐप तो अनइंस्टॉल हो जाती है दोस्तों, लेकिन वो कुछ फोल्डर्स बना लेते हैं हमारे मोबाइल में, वो वैसे ही रह जाते हैं। और उसके अलावा दोस्तों बाकी कुछ videos वगैरह के भी, कोई मूवीज़ के भी फोल्डर वगैरह, थंबनेल वगैरह वैसे के वैसे रह जाते हैं हमारे मोबाइल में, वो हमें कभी दिखते नहीं है दोस्तों, और ना ही हम कभी उसे डिलीट करते हैं। तो दोस्तों हमें क्या करना है, ये ऐसे सारे एम्प्टी फोल्डर्स होते हैं दोस्तों, ये हमें अभी डिलीट करने हैं। तो अभी फॉर एग्जांपल देखो, अभी हम यहाँ पे ये एम्प्टी फोल्डर्स डिलीट कर रहे हैं। अभी आप नीचे देख पा रहे हो, ये देखो, ये पूरा <laughs> ढूंढ रहा है ये फोल्डर और ये डिलीट कर रहा है दोस्तों। तो इसमें से कुछ व्हाट्सअप के मीडिया फोल्डर्स भी होते हैं दोस्तों। अगर हम व्हाट्सअप के इमेजेस या हमारे जो मोबाइल में videos होते हैं वो डिलीट करते हैं दोस्तों, लेकिन वो फोल्डर तो वैसे के वैसे रह जाते हैं। तो ये देख रहे हो, अभी ये पूरे जो नीचे नीचे अभी प्रोग्राम दिख रहा है, अभी रन हो रहा है दोस्तों, ये पूरे फो, <clears throat> जो फोल्डर्स है वो स्कैन कर रहा है और उसे अभी डिलीट कर देगा। ये देखो दोस्तों, इसने अभी ये फोल्डर जो है डिलीट कर दिया, यहाँ पे टिक आ गया है, एकदम राइट साइन आ गया, टिक आ गया। तो इसने अभी हमारे जो भी मोबाइल में जो फोल्डर थे वो ये देखो यहाँ पे आप देख रहे हो फिनिश्ड आ गया है। तो दोस्तों <clears throat> ये तो उसने जनरल फोल्डर्स डिलीट किए हैं। इसके अलावा आप सेटिंग्स में जा सकते हो दोस्तों। यहाँ पे यहाँ पे आप देख पा रहे हो स्कैन एंड्रॉयड क्रिएटेड फोल्डर्स। तो एंड्रॉयड के जो ऐप्स होते हैं उसने भी कुछ फोल्डर्स क्रिएट किए रहते हैं दोस्तों, वो एम्प्टी रहते हैं। और इसके अलावा स्कैन हिडन फोल्डर्स, तो इसके अलावा कुछ हिडन फोल्डर्स रहते हैं दोस्तों, वो भी एम्प्टी रहते हैं, वो ये डिलीट कर देगा। तो ये <clears throat> आप यहाँ पे चूज़ कर सकते हो और इसको आपको दोस्तों लगा देना है स्कैन पे अभी।
ये देखो अभी वापस ये स्कैन करना चालू कर देगा दोस्तों। इसको थोड़ा सा टाइम लगेगा क्योंकि अभी फोल्डर्स बहुत ज़्यादा रहते हैं, ये अपने आप स्कैन कर लेगा दोस्तों और इनको डिलीट कर देगा। इसमें ना ही आपका कुछ डेटा कुछ वेस्ट नहीं होगा दोस्तों, ये बस आपके एम्प्टी फोल्डर्स डिलीट कर रहा है, तो आपको फिक्र करने की ज़रूरत नहीं कि आपका कुछ भी डेटा वगैरह नहीं जाएगा, ये बस एम्प्टी फोल्डर्स डिलीट करने के लिए है। और बहुत इफेक्टिव ऐप्स रहती है दोस्तों, ये आप ज़रूर ट्राई करो। ये आपकी जैसे फोल्डर डिलीट हो जाएंगे दोस्तों, आप आपका मोबाइल रिस्टार्ट करो और आप अभी दो तीन दिन में आपको समझ में आ जाएगा कि आपका Performance और स्पीड आपके मोबाइल का कितना बढ़ गया है। तो बहुत इजी ट्रिक है दोस्तों, ये ज़रूर फॉलो करो क्योंकि ऐसी ट्रिक्स का एग्जीक्यूशन करके ही आप आपके मोबाइल का स्पीड बढ़ा सकते हो। क्योंकि एंड्रॉयड मोबाइल एंड्रॉयड मोबाइल की प्रॉब्लम यही होती है दोस्तों, छः महीने के बाद आपका कितना भी रैम रहने दो, अभी आठ आठ जी बी रैम के मोबाइल्स आ गए हैं, लेकिन छः आठ महीना यूज़ करने के बाद उसमें बहुत सारे कैशेज आ जाते हैं दोस्तों, वैसे एम्प्टी फोल्डर्स क्रिएट हो जाते हैं, जिससे आपके मोबाइल का Performance तो कम होता ही है दोस्तों। तो अभी आपको समझ में इमीडिएटली नहीं आता है, लेकिन थोड़ा बहुत तो Performance उसका स्लो होता ही है। तो जब भी आप ऐसे हाई ग्राफिक्स के ऐप या गेमिंग ऐप्स यूज़ करते हो दोस्तों, तो वहाँ पे आपको उसका इफेक्ट समझ में आ जाता है, वो थोड़ा सा स्लो चलते हैं। तो ये ये ट्रिक ज़रूर इस्तेमाल करो दोस्तों। दोस्तों इसके अलावा दोस्तों हमने हमारे चैनल पे ऐसी बहुत सारी ट्रिक्स शेयर की है जो आप फॉलो कर सकते हो, जिससे आपको दोस्तों घर बैठे पता चल जाएगा कि आप ऐसे कौन से <clears throat> ट्रिक्स यूज़ करके आपका कंप्यूटर का स्पीड बढ़ा सकते हो, मोबाइल का स्पीड बढ़ा सकते हो। हमारे चैनल पे दोस्तों हम ऐसा बहुत सारा टेक्नोलॉजी का Knowledge शेयर करते हैं, हम ऐसा बहुत सारा जनरल Knowledge शेयर करते हैं दोस्तों। हमारे चैनल पे आपको करंट अफेयर्स के ऊपर videos मिलेंगे, लेटेस्ट न्यूज़ के ऊपर भी हमने बहुत सारे videos बनाए। इसके अलावा दोस्तों हमने वर्क फ्रॉम होम जॉब्स के ऊपर भी videos बनाए हैं, जिसमें आपको घर बैठे अर्निंग करने की अपॉर्चुनिटी मिलेगी। तो आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करो दोस्तों, जिससे ऐसा वैल्यूबल Knowledge आपको घर बैठे मिलता रहेगा और आप आपके पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ में आगे बढ़ सकते हो। ठीक है दोस्तों, तो ये वीडियो में बस इतना ही था दोस्तों। जल्दी मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, एक नए Knowledge के साथ। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, थैंक यू वेरी मच।